जी नमस्कार आप देख रहे हैं लाइब लगातार और लाइब लगातार आपसे हमेशा एसोपी पालंग करने का पक्षदर रहा है सब सब पहले मैं आपको बता दूँ कि मैं खड़ा हूं बभी बोकारो के सेक्टर 4 के सीटी सेंटर में जहां हम आपको दिखा रहे हैं हमारे पिछे के तस्वीरों में साफ साफ है कि इस तरीके से कोरोना के मरीजों में याफा हो रहे हैं उसके बाद अब जो बजारों में जो ग्रहकों की हलात जो है ग्रहक भी बजारों में बहुत कम आना चाह रहे हैं लिहाजा इन बजारों में अब मातमी सनाता सापस रहा हुआ ह अब हम सबसे पहले आपको बता दे कि यही वह सेटी सेंटर है जो बोकारों का हट माना जाता रहा है और बोकारों का हट में यहां खड़िदारों और दुकनदारों की लंबी का तारी लगती थी लेकिन साथ अब जीस तरीके से बोकारों में कोरोना मरीजों में जीस तरह से उ इस तरीके से यहां बैजारों में गरहक नहीं है और इसका बेवसाय पर कोरोना का बेवसाय पर इसका बहुत ही प्रतिकुल असर भी देखने को मिल रहा है जिसके करण लिहागा यहां के बैपारी जो हैं बैपारी काफी और परिसान भी है चुकि एक बार अभी एक साल से जो क साइक बेवस्था जो था पटरियों पर लोट रहा था लेकिन एक बार फिर कुरोना के जीस तरीके से जो दूसरा कुरोना का लहर जो फैला है उसके कारण जो है लोग अब काफी भैकरान थे लिहाजा बाजारों में आना लोग पसंद नहीं करते हैं और जहां आते भी हो है य अब एक तरह से यह कहा जा सकता है कि उनका जिंदगी जो है अब जहन्दू टाइप का होते जा रहा है चुकि जिस तरीके से जिन परतिश्थानों का जिन परतिश्थान जो दुकाने हैं जो आस्थापित की गई है अधिकांस जो है इन बेवसाईयों का दुकान जो है किरा पर थे लेकिन एक साल से जो किराय नहीं दिया था और अब धीरे धीरे ब्युसाय उसके पट्री पर लोटने के असार उसको नजर आ रहे थे लेकिन जिस तरीके से करोना की संख्या में जो निरंतर बिल्धी हो रही है यह बेसा कहा जा सकता है कि बहुसायों को एक बार फिर त कि आप चारों तरफ के एक बार तस्वीर दिखा दें चुकि जिस तरीके से अब जो बजारों में जो संख्या में जो ग्रहकों की जो संख्या में जो कमी आ रही है यह निश्य तरपर ब्युसाई बर्गों के लिए चिंता का भी से है लाइब लगातार बुकारों से हैं बने रहे लगाता डॉट इनके साथ